सरकार सोना बेच रही है और आप इसको सस्ते में ले सकते हैं। केवल पाँच हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए में एक ग्राम सोना आप यहाँ पर ले सकते हैं। एक ग्राम से लेकर चार किलो तक का सोना आप यहाँ पर खरीद सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके हैं। मैं बात करूंगा आपको कि कैसे आप ऑनलाइन इसको खरीद सकते हैं। लास्ट तारीख पंद्रह सितंबर दो हज़ार तेईस है, तो जल्दी से इसको खरीद लें। ये गोल्ड बॉन्ड होता है, लेकिन गोल्ड की रेट के हिसाब से इसकी मैच्योरिटी तय होती है। इसके अलावा आपको यहाँ पर ढाई परसेंट पर एनएम के हिसाब से ब्याज भी मिलेगा। पांच साल के बाद में आप इसको प्रीमेच्योर क्लोज करवा सकते हैं। ब्याज जो है आपको हर छह छह महीने से आपके खाते के अंदर जमा कर दिया जाएगा। यदि आप इसको ऑफलाइन खरीदना चाहते हैं तो बैंक या Post office से खरीद सकते हैं, लेकिन ऑनलाइन खरीदना सबसे बढ़िया रहता है। तो ऑनलाइन खरीदने के लिए आपको अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना होगा। इसके लिए आपको एक लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। यह लिंक angel one कंपनी की है, जिसमें आपको फ्री ट्रेनिंग मिलती है, फ्री आपका खाता ओपन होता है। लिंक पर क्लिक करने के बाद में आपको अपना PAN card, email ID, Aadhaar number डालना है। उसके बाद में आधार पे जो ओटीपी आएंगे वो डालने होंगे और उसके बाद में एक आपकी सेल्फी बनेगी और इस प्रकार से घंटे दो घंटे के अंदर आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद में आपको angel one ऐप को डाउनलोड कर लेना है, फिर उसके अंदर फिर आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही होम पेज पर इस प्रकार से आपको सारी स्कीम्स मिलेगी, जिसके अंदर आपको गोल्ड बॉन्ड स्कीम पर क्लिक करना है। इन्वेस्ट करने के लिए आपको इन्वेस्ट नाउ पर क्लिक करना है। इन्वेस्ट नाउ पर क्लिक करने के बाद में आपसे क्वांटिटी पूछी जाएगी। आप एक ग्राम से लेकर चार किलो तक खरीद सकते हैं, तो एक ग्राम दो ग्राम जितना भी आप लेना चाहे उतना ले सकते हैं। उसके बाद में बाई डिफॉल्ट यहाँ पर पेमेंट मेथड रहता है Net Banking का। यदि आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज पर क्लिक करिए। उसके बाद में फोन पे, गूगल पे जो भी आपके फोन के अंदर इंस्टॉल है उससे कर सकते हैं। इसके अलावा आप यूपीआई ऑप्शन से भी इसको कर सकते हैं। ध्यान रखें, जिस खाते से आपने डीमेट अकाउंट खोला है उसी खाते से पेमेंट यहाँ पर कटना चाहिए, अदरवाइज आपको फिर गोल्ड बॉन्ड नहीं मिलेगा। ऐसा करते ही आपका ऑर्डर यहाँ पर लग जाएगा। पहले से कोई इन्वेस्टमेंट है तो यहाँ पर आपको इन्वेस्टमेंट के अंदर दिख जाएगा। ऑर्डर के अंदर जाकर आप ऑर्डर को देख सकते हैं, सारी डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो भी अट्ठाईस सितंबर को यहाँ पर अलॉटमेंट होने वाला है, तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तुरंत अभी जाइए, लिंक पर क्लिक कीजिए, तुरंत से खाता खोलिए और तुरंत से फिर आप sgb खरीद लीजिए। इसमें आपको ब्याज और रिटर्न दोनों मिलेंगे। आठ साल के बाद में जब मैच्योर होगा तो उस समय ये पैसा जो है आपके खाते के अंदर सीधा ही आ जाएगा। इसी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को Subscribe करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें।